श्री कृष्ण, ये किताब की कहानी पढ़ेंगे आज हम। बहुत समय पहले मथुरा में राजकुमारी देवकी और राजकुमार कंस रहते थे। देवकी दयालु थी, पर कंस अत्यंत क्रूर था। देवकी का विवाह वसुदेव के साथ हो गया। एक दिन कंस देवकी और वसुदेव को रथ में लेकर महल की ओर जा रहा था। तभी भविष्यवाणी हुई, कंस देवकी का आठवां पुत्र तुम्हें मार डालेगा। कंस अत्यंत क्रुद्ध हो उठा। वह देवकी को उसी समय मार डालना चाहता था। वसुदेव ने कंस को रोका और देवकी के बच्चों को उनके जन्म के तुरंत बाद कंस को देने का वादा किया। कंस ने देवकी और वसुदेव को कारागार में डाल दिया। वह देवकी के बच्चे को पैदा होते ही मार डालता। सातवें बच्चे के जन्म से पहले ही भगवान ने अपनी माया से उसे वसुदेव की दूसरी पत्नी रोहिणी के गर्भ में डाल दिया। एक रात मूसलाधार बारिश हो रही थी, तभी देवकी ने रात के बारह बजे उस आठवीं दिव्य संतान को जन्म दिया। अचानक एक आकाशवाणी हुई और एक दिव्य आवाज़ ने वसुदेव से कहा, गोकुल के गोकुल के मुखिया नंद के घर बालक को पहुंचाकर नंद की पत्नी यशोदा की नवजात कन्या को ले आओ। बालक का जन्म होते ही अचानक सभी पहरेदार गाढ़ी निद्रा में सो गए और कारागार के दरवाजे खुल गए। गोकुल जाने के लिए यमुना नदी को पार करना पड़ता था। चमत्कारिक रूप से नदी ने दो भागों में बंटकर वसुदेव को गोकुल जाने का रास्ता दे दिया। वसुदेव ने बालक को यशोदा की बगल में सुलाया और बालिका को लेकर मथुरा वापस आ गए। बच्चे का रोना सुनकर कारागार के सोए हुए सिपाही जाग गए। उन्होंने कंस को कंस को बच्चे की सूचना दी। कंस ने फिर बच्चे को मारने की कोशिश की, लेकिन बच्चा एक देवी के रूप में बदल गया और गायब हो गया। गोकुल में नंद और यशोदा कृष्ण को बड़े लाड़ प्यार से पालने लगे। कंस ने कृष्ण की बहादुरी के किस्से बहुत सुने थे। उसने कृष्ण को मारने की योजना बनाई और कृष्ण को कुश्ती के लिए मथुरा बुलाया। कंस ने अपने पराक्रमी पहलवान चानू पहलवान चानूर को कृष्ण से लड़वाया। चानूर ने कृष्ण को अपनी भुजाओं में मसल कर मारना चाहा, पर कृष्ण ने उसे पटक कर मार डाला। तत्पश्चात तलवार लेकर कृष्ण ने धूर्त कंस को भी मार डाला। फिर अपने माता-पिता को कारागार से मुक्त कराकर कृष्ण ने उनका आशीर्वाद लिया।